हाय फ्रेंड्स, आजकल के बिज़ी शेड्यूल में से थोड़ा टाइम निकाल के कुछ हेल्दी बनाते हैं। बनाते हैं मूंग दाल। साबुत हरी मूंग दाल बना रहे हैं। Welcome to my YouTube channel DeepaNLalwani and welcome to my mom's kitchen. Friends, मेरे यूट्यूब चैनल DeepaNLalwani को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। सबसे पहले आधा कप हरे मूंग ले लेंगे। इसे पानी में अच्छे से धोएंगे। इसे कम से कम दो घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा आठ घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। एक कप पानी डाल के मूंग को भिगोने रख दिया। करीबन आठ घंटे हो गए हैं मूंग को भिगोए हुए, अच्छे से फूल गए हैं। चलिए इसे बॉईल कर लेते हैं। इसे प्रेशर कुकर में बॉईल करने वाले हैं। मूंग डाल दिए। अब इसमें सवा कप पानी डालकर ढक्कन लगाकर प्रेशर कुकर को सीटी लगाने रख देंगे। करीबन चार सीटी लगाने रख देंगे। चार सीटी हो गई है। एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे। इसमें आधा छोटी चम्मच कटी हुई लहसुन डालेंगे। चुटकी भर हींग डालेंगे। एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तेल में थोड़ा फ्राई करेंगे। अब हम डालने जा रहे हैं दो बड़े चम्मच कटा हुआ प्याज। आधा कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हम थोड़ा सॉफ्ट करेंगे और हल्का सुनहरा आने तक प्याज को भून लेंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। सभी मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अगर तेल की ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा तेल भी ऐड करेंगे। अब हम इसमें आधा कप टमाटर डाल देंगे। तीन छोटे टमाटर लेके हमने उनको बारीक कट कर लिया। टमाटर को अच्छे से मिक्स करेंगे। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे या नमक स्वाद अनुसार। टमाटर को कुक होने के लिए रख देंगे। टमाटर सॉफ्ट होना शुरू हो गए हैं। अब हम इसे करची से प्रेस करेंगे और चटनी बना देंगे। ये रेसिपी कम टाइम लेती है। अब हम इसमें बॉइल्ड मूंग डाल देंगे।
साथ में हम आधा छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया। अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं। पानी डालने के बाद हम इसे कुक होने के लिए रख देंगे। इसमें एक दो उबाल आए, इसके लिए पाँच सात मिनट ढक्कन लगा के ढककर रख देंगे। पूरी सब्ज़ी बनाते टाइम गैस को हमने लो फ्लेम पर रखा। मूंग दाल बनकर रेडी है। अब लास्ट में हम एक घी का तड़का लगा रहे हैं। इसके लिए हमने दो बड़े चम्मच घी ले लिया। इसमें हम आधी छोटी चम्मच कटी हुई लहसुन डालेंगे और एक पिंच हींग डालेंगे। जैसे ही हल्का सुनहरा कलर आ जाए तड़का लगाएंगे। आखिर में एक चीज़ डालना बाकी है, हम इसमें एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे। आप चाहें अमचूर भी यूज़ कर सकते हैं या इमली का पल्प। अच्छे से मिक्स करेंगे। मूंग दाल बनकर रेडी है। गैस बंद कर देते हैं, ढक्कन लगा देते हैं। चलिए इसे सर्व करते हैं। इसे आप सर्व करें चपाती या चावल के साथ, लंच या डिनर में। मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं आपको मेरी मॉम की रेसिपी कैसी लगी। अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को वीडियो शेयर करें। Thank you for watching my video.